So hey hello everyone, I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। उम्मीद है आपका दिन अच्छा गया होगा आज का दिन। तो चलिए आइए आज हम घर पर उगाते हैं मेथी मेथी दाना, जो कि काफ़ी यूज़फुल होता है। चलिए आइए कैसा लगाते हैं वो भी सिखाते हैं आपको। देखिए जो भी ये जो खरपतवार था हमारे पॉट में, हमने निकाल दिया है इसको। देख सकते हैं आप, मैं इसको निकाल रहा हूँ ताकि दिक्कत ना हो बाद में। इसीलिए गाइस गार्डनिंग मेरी एक हॉबी है, पैशन है गार्डनिंग करना। मुझे अच्छा लगता है गार्डनिंग करना एंड सेहत भी अच्छी रहती है गार्डनिंग करने से, आप हेल्दी रहते हो। बहुत अच्छा है गार्डनिंग करना। आप भी करिए गार्डनिंग घर पर, आपकी सेहत अच्छी रहेगी, केमिकल फ्री सब्जी मिलेगी आपको घर पर। देख सकते हैं आप, ये जो हमारा सॉइल है, मैंने half compost and cocopeat and रेती, जो नॉर्मल गार्डन सॉइल रहता है वो यूज़ किया है मैंने। देख सकते हैं। सो शुरू करते हैं हम लगाना। देख सकते हैं गाइस। तो अब इसको हम ये देखिए गाइस, इसमें मैंने स्ट्रॉबेरी प्लांट लगाया था, बट वो बहुत लेट हो चुके थे तो सही से ग्रो नहीं हो पाए, वो जलकर मर गए गाइस। तो उसके बाद मैंने इसमें ऐसे ही छोड़ दिया था, तो उसमें खरपतवार हो गए गाइस। तो अभी इसमें मैं मेथी लगा रहा हूँ। मैं मेथी दाना जिसको बोलते हैं, हम मेथी खाते हैं, हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिट होता है मेथी। देख सकते हैं और एक निकला है, देखिए छोटा सा मिनी ब्रिक जो बोलते हैं, कोकोपीट मिनी ब्रिक, वो है गाइस ये। देखिए ऐसे ही गार्डनिंग की इंफॉर्मेशन के लिए गाइस हमारे पेज को फॉलो कीजिए इंस्टाग्राम पर plant for life zero nine and YouTube पे तो आपको मालूम है organicgardening, तो हमें यहाँ पर भी सब्सक्राइब कर सकते हैं आप। आप जितना सपोर्ट करोगे गाइस उतने मैं वीडियो लाता रहूँगा, आपके लिए यूज़फुल इंफॉर्मेशन से भरे वीडियो लाता रहूँगा गाइस। तो गाइस काफ़ी लोग को ख्वाहिश होता है गार्डनिंग करना, बट वो केयर नहीं कर पाते हैं, ऑफिस वर्क से रिलेटेड रहता है, सो केयर नहीं कर पाते हैं गार्डनिंग में। प्लांट्स की केयर करना बहुत ज़रूरी है गाइस। तो आप जब भी पानी दोगे प्लांट्स को तो अर्ली मॉर्निंग देना चाहिए and evening time. Evening time means four to six Four to five to six के बीच में दे सकते हैं आप पानी, वाटरिंग कर सकते हैं। And early morning, early morning में भी देना अच्छा होता है गाइस, तो ऐसा कर सकते हैं आप। तो देखिए हमने ये मेथी दाने का बॉक्स है गाइस, ये मैंने क्राफ्ट किया था तो उसमें डाला था, मैंने डाल के रखा है। ये देखिए हमने मेथी लिया है, मेथी दाना देख सकते हैं आप। अभी इसको मैं स्प्रिंकल कर दूंगा गाइस। स्प्रिंकल हल्के हल्के से करना है गाइस, ज़्यादा ज़ोर से नहीं डाल देने का है, अंदर नहीं डालने का, क्योंकि मेथी एक बहुत जल्दी उग जाता है मेथी। आपको टू थ्री डेज में ही आपको रिजल्ट मिल जाता है मेथी का। तो ऊपर ऊपर ही स्प्रिंकल करने का। तो देख सकते हैं आप, हमने ये मेथी दाना डाल दिया है इस पर। देखिए अभी मैं इसको फैला दूंगा ताकि अच्छे से ग्रो कर पाए, ताकि अच्छे से ग्रो कर पाए गाइस। अच्छे से ग्रो होगा तो आपको मेथी खाने मिलेगा, जो कि सालन में भी डालते हैं मेथी। वैसे सालन में आप सब्जी में यूज़ करते हैं मेथी, ख़ास तौर पे तो सब्जी में बहुत बहुत जने यूज़ करते हैं गाइस। एंड बिरयानी में भी यूज़ करते हैं। अभी देखिए अभी मैं इसको हल्के हल्के लेयर स्प्रिंकल कर दूंगा। जो मैंने इसका रेत निकाला था, मैंने मट्टी निकाला था सॉइल, अभी मैं उसके ऊपर डाल दूंगा ये सॉइल। देख सकते हैं आप, अभी इसके ऊपर ये सॉइल डाल दे रहा हूँ मैं, डाल दिया है मैंने ये सॉइल। अभी इसको हल्के से प्रेस कर दूंगा मैं। अभी इसके ऊपर जो भी खरपतवार था उसको मैंने निकाल दिया है, निकाल कर हल्के हल्के से प्रेस कर दिया है मैंने। देख सकते हैं आप, ये खरपतवार रहने से आपके प्लांट ग्रो नहीं कर पाएंगे। तो अभी जब भी आप सॉइल मिक्स करो तो आप जो भी खरपतवार है उसको हटाकर सॉइल बनाइएगा। तो हल्के हल्के से मैंने इसके ऊपर प्रेस कर दिया है गाइस, देख सकते हैं आप। देखिए गाइस मैंने हल्के हल्के से प्रेस कर दिया है इसको। हल्के हल्के से प्रेस करना ज़रूरी होता है गाइस, वरना आपके प्लांट ग्रो नहीं हो पाएंगे जल्दी से। वैसा नहीं कि ग्रो नहीं, टोटली ग्रो नहीं हो पाएंगे, ग्रो होगे, बट उसका भी एक रीज़न रहता है। सो अभी इसको हम वाटरिंग कर देंगे। देख सकते हैं मैं इसको वाटरिंग कर रहा हूँ। देखिए गाइस वाटरिंग करने के वक्त ऊपर आ सकते हैं, आपने सीड्स जो भी डाला है देखिए ऐसा आ जाते हैं। जब भी आप सॉइल डालो तो एक अच्छी से लेयर डालो गाइस, ताकि आपके सीड्स बाहर ना निकल कर आए। जब भी आप ऐसा वाटरिंग करते हो तो ऊपर सीड्स आ जाते हैं, ग्रो नहीं हो पाते हैं जल्दी। तो यही रीज़न रहता है गाइस। काफ़ी सारे जने गार्डनिंग की ख्वाहिश रखते हैं बट गार्डनिंग सही नहीं कर पाते हैं। सो गाइस, आपको गार्डनिंग की ख्वाहिश है फिर भी आप लाते हो प्लांट्स बट आप उसकी सही केयर नहीं करते हो, ये गलत बात है guys. Is this unfair guys? Is is totally unfair. So guys, आप प्लांट्स लाओगे तो उसकी केयर करना ज़रूरी है। प्लांट में भी जान होती है गाइस। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। देखिए हमने इसको कर दिया है, मिलते हैं अगली वीडियो में आपसे, ठीक है, bye. So hey hello guys, देख सकते हैं आप लोग रिजल्ट, ये रिजल्ट हमारा ये रहा है, देख सकते हैं गाइस कितना अच्छा रिजल्ट है, देख सकते हैं। तो ऐसे ही वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब कीजिए। बाय।